स्टार्ट होने वाली है क्लास यहाँ पर तो प्लीज़ आप सभी जो है अपने सहयोगियों को सूचित कर दें, जो भी क्लास से जुड़ना चाहते हैं जल्दी से जुड़ जाएँ। चलिए तो क्लास की स्टार्टिंग करते हैं। अभी का हमारा पहला जो क्वेश्चन है, यहाँ पर आपके सामने एक स्क्रीन पर क्वेश्चंस दिखाए जा रहे हैं vilom shabd के, और आपको माइक ऑन करके अपना vilom shabd बताना है। सही vilom shabd, गलत vilom shabd जो भी बोल सकते हैं आप बताइए, और मैं आपको आंसर्स बताते चलूँगा। जैसे पहला सवाल है यहाँ पे, आरोही का vilom shabd, यहाँ पे देखिए आपके सामने आ रहा है, आरोही शब्द का vilom shabd बताइए। आरोही शब्द का vilom shabd, तो क्या है इसका जवाब? इसका सही जवाब है अवरोही। आरोही का vilom shabd आपको बताना है। ये तो क्वेश्चन नंबर 19 शुरू हो गया, क्षमा कीजिएगा, क्वेश्चन नंबर 1 से शुरू करेंगे।
हम्म,
निम्न में से किसका vilom shabd अगम है? अगम का vilom shabd दुर्गम, सुगम, दुर्जय, अजेय। तो अर्गम का, अगम का vilom shabd जो है वो है सुगम।
सुगम। सुगम।
अगम का vilom shabd जो है वो है सुगम।
सुगम।
सेकेंड क्वेश्चन है, अक्षत किसका विपरीत शब्द है? अक्षत जो है, अक्षत वैसे चावल हुआ करता है, आप लोग जानते होंगे अक्षत का मतलब चावल हुआ करता है, परंतु यहाँ पर बताना है कि अक्षत का vilom shabd जो क्या है, विपरीत शब्द आपको बताना है अक्षत का। एक सेकेंड, व्हाट्सएप नोटिफिकेशन मैं ऑफ कर दूं क्योंकि काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे साउंड आ रहा है। तो सेकेंड क्वेश्चन है, अक्षत किसका विपरीत शब्द है?
विक्षत।
तो अक्षत का विपरीत शब्द है यहाँ पे विक्षत। थर्ड क्वेश्चन चलते हैं, अवनी का vilom shabd। Avani आप लोग जानते हैं अवनी क्या होता है। अवनी का मतलब होता है पृथ्वी। तो पृथ्वी का vilom shabd आपको बताना है। तो पृथ्वी का vilom shabd जो होगा अंबर होगा।
पाताल।
पाताल गलत जवाब है, पृथ्वी का vilom shabd अंबर होगा। अगला है अंबर। अंबर का vilom shabd बताना है आपको, अंबर का। तो अंबर का vilom shabd है प्रवर। अंबर का vilom shabd है प्रवर। अगला फिफ्थ क्वेश्चन है, अथ का vilom shabd। अथ का मतलब क्या होता है? शुरुआत होता है, और इति का मतलब होता है अंत होना, तो अथ का vilom shabd है इति।
इति।
अतिथि, अतिथि मतलब कि जो आते हैं, और अतिथि का vilom shabd बताइए। सिक्स्थ क्वेश्चन, अतिथि का vilom shabd बताइए। अतिथि का vilom shabd बताइए। तो अतिथि का vilom shabd है अतिथेयी। ओके, इसको अतिथेय भी बोलते हैं, तो अतिथि का vilom shabd है अतिथेयी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 7, अमर का vilom shabd। अमर मतलब कि जो अमर हो, और अमर का उल्टा होता है मृत। मर्त मतलब कि जो मर सके उसे मर्त बोलते हैं। तो सेवेंथ का आंसर नंबर है बी। अमर का जो vilom shabd होगा वो होगा मर्त। Then अग्र का vilom shabd। अग्र का vilom shabd बहुत सिंपल है, पश्च। अग्र मतलब आगे, पश्च मतलब पीछे। अपकार का vilom shabd। अपकार मतलब किसी का बुरा करना, ओके, और अपकार का उल्टा होता है उपकार, नाइन्थ का सी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, अभियुक्त का विलोम शब्द बताइए। अभियुक्त, अभियुक्त मतलब जिसे किसी अपराध में चार्ज किया गया हो उसे अभियुक्त कहते हैं। तो अभियुक्त का विलोम शब्द बताइए। अभियुक्त का है निरपराध, अभियुक्त का विलोम शब्द है निरपराध। ओके, देन अभिजात, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए अभिजात का विलोम शब्द, अभिजात कुलीन, सामान्य, अकुलीन या वंचित, बताइए अभिजात का विलोम शब्द। अभिजात का विलोम शब्द है अकुलीन। नोट कर लीजिए, कॉपी में लिख लीजिए, अभिजात इंपॉर्टेंट है। तो अभिजात्य का जो विलोम शब्द है वो है अकुलीन। ओके, अभिजात्य का विलोम शब्द है अकुलीन। ठीक है, नेक्स्ट अतिवृष्टि का विलोम शब्द सभी लोग जानते हैं, अनावृष्टि होता है, बारहवां क्वेश्चन। तेरहवां क्वेश्चन, अवनत का विलोम शब्द सभी जानते हैं, उन्नत होता है। ओके, थर्टीन का सी, अवनत का उन्नत। आध्यात्मिक का विलोम शब्द क्या होता है? आध्यात्मिक मतलब जो संसार से परे होता है, तो आध्यात्मिक का विलोम शब्द होगा सांसारिक। ओके, आरोहण का विलोम शब्द क्या होता है? आरोहण यानी चढ़ना, अवरोहण यानी कि उतरना, आरोहण का विलोम शब्द अवरोहण। आकर्षण का विलोम शब्द क्या होता है? आकर्षण का विलोम शब्द होता है प्रतिकर्षण या विकर्षण, तो सोलहवें का आंसर है सी, विकर्षण। आकीर्ण, आकीर्ण का विलोम शब्द बताइए। आकीर्ण सत्रहवां है, सत्रहवें का है आकीर्ण। आकीर्ण का विलोम शब्द होता है विकीर्ण, इसका संकीर्ण नहीं होता है, उसका हो, होता है विकीर्ण। तो लिख लीजिए आकीर्ण का विलोम शब्द होता है विकीर्ण। ओके, विकीर्ण विलोम शब्द होता है आकीर्ण का विकीर्ण। आगमन का जो विलोम शब्द है वो क्या है? आगमन का निर्गमन, वियोजन, आगमन, निर्गत, निष्कासन। ठीक है ना, तो आगमन का विलोम शब्द है निर्गमन यानी कि जाना, आगमन यानी आना और निर्गमन यानी कि जाना। देन इसके बाद बात करते हैं आरोही का विलोम शब्द। आरोही का विलोम शब्द है अवरोही, नाइनटीन का ए। देन इसके बाद ट्वेंटी की बात करते हैं आसक्त का विलोम शब्द। आसक्त का विलोम शब्द क्या होगा? आश्रित, निंदा, विरक्त। आसक्त मतलब जो बहुत जिसे लालच हो कई चीज़ों का, और विरक्त मतलब होता है जिसे किसी प्रकार का लालच ना हो, तो आसक्त का होता है विरक्त। अंधकार का विलोम शब्द तो प्रकाश होता है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आचार का विलोम क्या होता है? आचार का विलोम कई बार देखा, आचार का विलोम 22 क्वेश्चन आंसर है अनाचार। आचार का विलोम अनाचार। इह लोक, इह लोक, इह लोक का विलोम शब्द बताइए। परलोक, भूलोक, ब्रह्मांड, इनमें से कोई नहीं। Question number twenty three, question number twenty three का आंसर बोलिए। इह लोक, इह लोक का विलोम शब्द क्या है? इह लोक का विलोम शब्द है परलोक। बहुत अच्छे मैडम, इह लोक का विलोम शब्द है परलोक। इति का विपरीतार्थक शब्द बताइए। चौबीसवें का इति का होता है अथ, इति यानी शुरुआत, अथ यानी खत्म। उत्कृष्ट का विलोम शब्द बताइए। उत्कृष्ट मतलब बेहद अच्छा, और पच्चीसवां उत्कृष्ट का बताइए निकृष्ट होता है। उत्कृष्ट मतलब बहुत ही अच्छा है ना, और उत्कृष्ट का होता है निकृष्ट। उन्मुख का विपरीत शब्द बताइए। उन्मुख का छब्बीसवां क्वेश्चन, उन्मुख का विपरीत शब्द बताइए, आंसर होता है विमुख।
उपसर्ग किसका विलोम है? उपसर्ग बताइए किसका? सर्ग का, संधि का, समास का, प्रत्यय का। बढ़िया क्वेश्चन। उपसर्ग किसका vilom shabd है? उपसर्ग किसका विलोम है? सर्ग, संधि, समास, प्रत्यय, उपसर्ग किसका विलोम है बताइए। तो उपसर्ग जो होता है प्रत्यय का विलोम होता है। प्रत्यय जो पीछे लगते हैं, उपसर्ग जो आगे होते हैं, देखने में लगता है कि उपसर्ग का सर्ग होगा, बट उपसर्ग का सर्ग नहीं है, उपसर्ग का है प्रत्यय। अट्ठाईसवां क्वेश्चन, उच्छ्वास का विलोम बताइए। उच्छ्वास का, उच्छ्वास का विलोम होता है निःश्वास, उच्छ्वास का विलोम होता है निःश्वास। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन पे ये ऊहापोह का विलोम क्या होता है? ऊहापोह, ऊहापोह क्या विलोम क्या होता है? ऊहापोह का मतलब होता है असमंजस की स्थिति, और असमंजस का विलोम होगा निश्चित। कहते हैं ना ऊहापोह में है, कसमकस में है, असमंजस की स्थिति में है, संदेह की स्थिति में है, इसका होगा ऊहापोह का निश्चित होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी पे आइए, थर्टी, ऋतु का vilom shabd बताइए। ऋतु, ऋतु, ऋतु का vilom shabd बताइए। क्वेश्चन नंबर थर्टी का ऋतु का vilom shabd है अनृत। अनृत लिख लीजिए इसको, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऋतु का vilom shabd जो होता है वो होता है अनृत। ऋजु का vilom shabd बताइए। ऋजु मतलब होता है सीधा, ऋजु मतलब होता है सीधा, और ऋजु का vilom shabd होता है क्या? वक्र। टेढ़ा तो है नहीं यहाँ पे ऑप्शन में, तो थर्टी वन का ऑप्शन नंबर लगा लीजिए वक्र। ओके, यस, थर्टी वन का बी वक्र। अगला, करुण शब्द का vilom shabd बताइए। करुण का, करुण मतलब क्या होता है? दयालु होता है करुण का। ओके, करुण का क्या होगा बताइए? दयालु तो होता है करुण का, और करुण का vilom shabd निर्दयी, नीच, निष्ठुर। तो देखिए नीच हो नहीं सकता है। ओके, दयालु तो करुण खुद होता है, तो या तो निष्ठुर होगा या निर्दयी होगा। ओके, निष्ठुर होगा या निर्दयी होगा। तो करुण का vilom shabd क्वेश्चन नंबर थर्टी टू का याद कर लीजिए, करुण का है निष्ठुर, लिख भी लीजिए, करुण का vilom shabd है निष्ठुर। ओके, वह बड़ा ही निष्ठुर व्यक्ति है। कानन किसका पर्यायवाची है? कानन किस शब्द का vilom vilom है, सॉरी, कानन किसका विलोम है? वन, भीड़, सुनसान या शहर। ओके, आपने सुना होगा एक शब्द नंदन कानन, आपने एक जंगल का नाम सुना होगा, नंदन कानन उड़ीसा में है, तो वहाँ पे वर्ड कानन आता है। ओके, तो किस शहर, किस चीज़ का विलोम है भाई? कानन का मतलब होता है जंगल, और जंगल किस चीज़ का विलोम होता है? शहर का। तो आंसर नंबर थर्टी थ्री का डी है, शहर का विलोम है। कृतज्ञ किसका विलोम है? कृतज्ञ मतलब कि जो आपकी सेवा को माने, और कृतज्ञ का उल्टा होता है कृतज्ञ, हर कोई जानता है। थर्टी फोर का सी कृतज्ञ। कृश का vilom shabd क्या होगा? कृश का विलोम, ओके, कृश का विलोम बताइए। थर्टी फाइव क्वेश्चन, कृश का विलोम। ओके, <clears throat> थर्टी फाइव क्वेश्चन बताइए, कृश का विलोम क्या होता है? कृश का विलोम होता है पुष्ट भी होता है और स्थूल भी होता है। ओके, तो इसका आंसर है ए तथा बी दोनों। कृश का विलोम लिख लीजिए, पुष्ट व स्थूल दोनों होता है। क्या बताया मैंने? कृश का जो vilom shabd होता है पुष्ट व स्थूल। ओके, पुष्ट व स्थूल। <clears throat> चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला question, question number thirty six, thirty six question है।
चलिए थर्टी सिक्स क्वेश्चन है, देखिए, कर्कश का vilom shabd बताइए। कर्कश कर्कश का vilom shabd क्या होता है? थर्टी सिक्स का करेक्ट आंसर डी, थर्ड कर्कश का मधुर। खंडन का vilom shabd बताइए। खंडन थर्टी सेवन, खंडन का vilom shabd बताइए। खंडन मतलब खंडित करना और खंडन का vilom shabd है मंडन। ओके, महिमा खंडन, महिमा मंडन, खंडन का vilom shabd है मंडन। खगोल का vilom shabd बताइए। खगोल, खगोल का vilom shabd बताइए। ओके, खगोल का रिलेशन जो है आकाश से है <coughs> और भूगोल का रिलेशन पृथ्वी से है, तो 38 का खगोल का होता है भूगोल, ये पृथ्वी से रिलेटेड भूगोल। गत का vilom shabd बताइए। गत का, गत का vilom shabd 39 का आगत, गत का है आगत। गम्य का vilom shabd जाने योग्य होता है गम्य और ना जाने योग्य होता है अगम्य। गरल का, गरल, गरल का vilom shabd बताइए। गरल क्या होता है भाई? गरल का मतलब होता है विष, और विष का vilom shabd क्या होता है? अमृत। अमृत का पर्यायवाची है सुधा, तो यहाँ पे गरल का जो vilom shabd हो जाएगा वो सुधा हो जाएगा। 41 क्वेश्चन, ओके, तो 41 का आपने देख लिया सी। क्वेश्चन नंबर 42 पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर 42, गुरु, गुरु किसका विलोम है? गुरु जो है लघु का विलोम है। गुरु जो होता है लघु का विलोम होता है। गौण किसका विलोम है? गौण प्रमुख का विलोम है, क्योंकि गौण यानी द्वितीयक है ना, और प्रमुख। ग्रहण का विलोम क्या है? ग्रहण, ग्रहण का विलोम क्या है? ग्रहण करना, और ग्रहण का उल्टा होता है त्याग करना, तो यानी त्याज्य, त्याज्य, तो 44 का बी त्याज्य। घटक का विपरीत शब्द क्या है? घटक यानी उसके टुकड़े, और समुदाय यानी कि एक साथ, तो घटक का विपरीत शब्द है समुदाय, घटक का विपरीत शब्द है समुदाय, ठीक है। चिरंतन का, चिरंतन जो है, चिरंतन मतलब जो हमेशा बना रहे उसको चिरंतन बोलते हैं, और चिरंतन जो शाश्वत है वो भी चिरंतन होता है, शाश्वत चिरंतन दोनों एक ही चीज़ है, इसका उल्टा होता है नश्वर। चारु, ओके, चारु का vilom shabd क्या होता है? चारु का vilom shabd होता है अचारु, 47 का ए, चारु का vilom shabd होता है अचारु। चेष्ट का vilom shabd क्या होता है? चेष्ट, चेष्ट मतलब कि जो इच्छा योग्य है, चेष्ट, सचेष्ट, विचेष्ट, चतुर या निश्चेष्ट, चेष्ट का vilom shabd होता है निश्चेष्ट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 48 तक हम लोग आ चुके हैं। चलिए अगला सवाल, छद्म, छद्म का vilom shabd बताइए। छद्म का vilom shabd है व्यक्त, सत्य, निरंतर, नैराश्य। तो छद्म का vilom shabd आपको बताना है। छद्म का vilom shabd बताइए। छद्म का होता है व्यक्त। छद्म का मतलब होता है एक तरीके से जो चीज़ भ्रमित में हो, जो का, जो काल्पनिक रूप में हो, उसको छद्म बोलते हैं, और जो व्यक्त है, जो वास्तविक है, उसको व्यक्त बोलते हैं। तो छद्म का vilom shabd जो है वो व्यक्त है। अगला पचासवां क्वेश्चन, जय का vilom shabd पराजय। जय मतलब जीत और पराजय मतलब हार। जय मतलब होती है जीत और पराजय मतलब हुआ करती है हार। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। जातीय का vilom shabd, जातीय का होता है विजातीय, जातीय का vilom shabd होता है विजातीय। जंगम का जंगम का स्थोम विलोम शब्द होता है स्थावर, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में आया हुआ है। झीना का विलोम शब्द, झीना का विलोम शब्द, झीना मतलब होता है पतला और पतले का होता है गाढ़ा, झीना का विलोम शब्द है गाढ़ा। झंकृत, झंकृत किसका विलोम है? झंकृत, ओके, झंकृत मतलब कि जहाँ पर कंपन हो रहे हो, हलचल हो रही हो, और झंकृत है ना, और ये इसका उल्टा होता है निस्तब्ध, जो हिले डुले ना। ढाढ़स का विलोम शब्द क्या होता है? किसी को सांत्वना देना, ढाढ़स देना, और उसका उल्टा होता है किसी को त्रास करना। ओके, तो ढाढ़स का विलोम शब्द है त्रास। गुण का विपरीतार्थक शब्द क्या होता है? गुण का विपरीतार्थक शब्द होता है दोष। सरल का विपरीतार्थक शब्द क्या होता है? सरल का कठिन होता है, मगर यहाँ कठिन है नहीं, तो सरल के शब्द की सरल जो है, सरल स्वभाव के लिए यदि लगेगा तो सरल का हो जाएगा कुटिल। ओके, तो संतावन का आंसर नंबर बी है कुटिल। कनिष्ठ का विलोम शब्द क्या होगा? कनिष्ठ मतलब नीचे वाला, और कनिष्ठ का उल्टा होता है वरिष्ठ। कनिष्ठ अध्यापक, वरिष्ठ अध्यापक। बहुमत का क्या होगा? बहुमत यानी सबकी मर्जी से, और बहुमत का उल्टा होता है अल्पमत। ओके, बहुमत का उल्टा स्वमत नहीं होता है, याद रखिएगा मित्रों, बहुमत का उल्टा होता है अल्पमत। निम्न में से विपरीतार्थक शब्द का कौन सा युग्म सुमेलित ही नहीं? आपको बताना कौन सा सही नहीं। भिज्ञ का अनभिज्ञ सही है, ईश का अनीश सही है, हित का अहित सही है, सुर का असुर होता है ना कि सुरा, तो ये गलत है। सुर का असुर होता है, ओके, सुर का सुरा नहीं होता है। तो सिक्सटी में ताला लगाइए, सिक्सटी का सी है। अगला समूल का होता है निर्मूल। समूल का क्या होता है? निर्मूल। सुदूर का विलोम शब्द बताइए। सुदूर मतलब बहुत दूर है, और सुदूर का होता है बहुत ही पास, पास से भी पास, सन्निकट। सुदूर मतलब दूर से भी दूर, सुदूर, और पास निकट से भी निकट, सन्निकट। सृजन का विलोम शब्द क्या होता है? सृजन यानी कि होता है किसी चीज़ को पैदा करना, और सृजन का विलोम शब्द होता है नाश करना। ओके, सृजन का विलोम शब्द होता है नाश करना। तो 63 का आंसर लगा लीजिए, इसका आंसर है डी, सृजन का नाश करना। चलिए आइए देखते हैं नेक्स्ट और विकल्प। स्थिर का विलोम शब्द क्या होता है? स्थिर बच्चे भी बता देंगे। साहस का विलोम शब्द क्या होता है? साहस करना, साहस करने का विलोम शब्द क्या है बताइए एक बार। दुस्साहस लिखा हुआ है यहाँ पे, यह सिद्ध है, रहित है। साहस का विलोम शब्द, <clears throat> साहस का विलोम शब्द है दुस्साहस। साहस का विलोम शब्द क्या है?
दुस्साहस।
दुस्साहस। चलिए क्वेश्चन जो है बढ़िया है, इसको ग्रुप में एक बार हम डाल देते हैं जिससे कि लोग थोड़ा सा इसका आंसर देखेंगे। तो साहस का विलोम शब्द क्या है मित्रों? साहस का विलोम शब्द है दुस्साहस। सहिष्णु का विलोम शब्द क्या है? असहिष्णु। असहिष्णु मतलब जो दया न दिखाए, है ना, उसको क्या बोलते हैं? असहिष्णु। और सहिष्णु का विलोम शब्द है असहिष्णु। सुडोल का विलोम शब्द क्या है? बेडोल। सुलोम का विलोम शब्द क्या है?
बेडौल।
बेडोल। साक्षरता का विलोम शब्द क्या है? निरक्षरता। साक्षरता मतलब पढ़े लिखे, निरक्षरता अनपढ़ टाइप का। हित का क्या है भैया? अहित। हित का क्या है?
अहित।
अहित। स्वार्थी का vilom shabd, स्वार्थी का vilom shabd होता है परार्थी।
परार्थी।
सारथी का vilom shabd क्या होता है?
परार्थी।
परार्थी। परमार्थ नहीं होता, परमार्थी भी नहीं होता है। स्वार्थ मतलब खुद के अर्थों वाला और परार्थी मतलब दूसरे के अर्थों वाला, उसे हम बोलते हैं परार्थी।
परार्थी।
ठीक है, एक सेकंड। तो स्वार्थी का vilom shabd क्या होता है?
परार्थ।
परार्थी। स्पर्धा का vilom shabd क्या होगा? स्पर्धा, स्पर्धा क्या होती है? जो लोगों में प्रतियोगिता दर्पण प्रतियोगिता कराती है उसको स्पर्धा बोलते हैं। और स्पर्धा का जो vilom shabd है भैया, स्पर्धा का vilom shabd है सहयोग। 71 का बी, स्पर्धा का vilom shabd है सहयोग। स्वीकृत का vilom shabd क्या है? स्वीकृत का vilom shabd है अस्वीकृत। स्वीकृत का vilom shabd है अस्वीकृत। ओके, स्वीकृत है अस्वीकृत, बट यहाँ पे देखिए अस्वीकृति है। ओके, स्वीकृत का अस्वीकृत, यहाँ पे थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा है क्योंकि ऑप्शंस में बी में एक में अस्वीकृति दिया हुआ है और एक में अस्वीकृत दिया हुआ है। तो स्वीकृत का क्या होना चाहिए? 72 का क्वेश्चन है, तो 72 का अस्वीकृति ऑप्शन में दिया हुआ है, बट मुझे थोड़ा डाउटफुल केस लग रहा है यहाँ पे। ठीक है, क्या कहाँ पर थे हम लोग? एक सेकेंड, कोई यस, तो देखिए कहाँ पर थे, एक बार फिर से बता देते हैं फुल स्पीड के साथ से। देखिए यहाँ पर vilom shabd में अक्षत का विक्षत, अंतर्द्वंद का बहिर्द्वंद, अक्षम का सक्षम, अगला का पिछला, अग्रज का अनुज, अच्छा का बुरा, अर्थ का अनर्थ, अर्थ अथ का इति, अनुकूल का प्रतिकूल, अवनति का उन्नति, अनुरक्त का विरक्त, अस्त का उदय, अल्पायु का दीर्घायु, अंधकार का प्रकाश, अमृत का विष, अग्ग का विज्ञ, अनुराग का विराग, अच्छाई का बुराई, अतिवृष्टि का अनावृष्टि, अनुरक्ति का विरक्ति, अपमान का सम्मान, अंत का आदि, अंदर का बाहर, अनुयायी का विरोधी, अनाथ का सनाथ, आशा का निराशा, आश्रित का निराश्रित। ये होगा एक लाइन के। अगला, आसान का मुश्किल, आस्तिक का नास्तिक, आवाहन का विसर्जन, आलोक का अंधकार यानी तिमिर, आधुनिक का प्राचीन या पुरातन, आयात का निर्यात, आत्मा का परमात्मा। देखिए आत्मा का vilom shabd परमात्मा है, देखने में पर्यायवाची लग रहा है, बट याद रखिएगा आत्मा का पर्यायवाची vilom shabd परमात्मा है। आकर्षण का विकर्षण या प्रतिकर्षण, आकाश का पाताल, आर्द्र का शुष्क, इहलोक का परलोक, इच्छा का अनिच्छा, इष्ट का अनिष्ट, इज्जत का बेइज्जत, ईमानदार का बेईमान, उत्तीर्ण का अनुत्तीर्ण, उत्कर्ष का अपकर्ष, उचित का अनुचित, उपस्थित का अनुपस्थित, उत्कृष्ट का निकृष्ट, उतार का चढ़ाव, उठना का बैठना, उत्तम का अधम, उत्तम का अधम।
बेइज्जत। बेईमान। अनुचित। बैठना।
ओके, उत्तम का निम्न नहीं होता, उत्तम का अधम रहता है। उत्थान का पतन, एक का होता है अनेक, एकता का अनेकता, और एक का होता है अनैक्य।
एक।
ओके, एकत्र का होता है विकीर्ण, एकत्र का होता है विकीर्ण, ऐश्वर का अनैश्वर, औपचारिक का अनौपचारिक, कृष्ण का vilom shabd शुक्ल, कृष्ण यानी काला, शुक्ल यानी श्वेत, क्रोध का क्षमा, क्रोध का क्षमा, कृपण का उदार, ओके, कृतघ का कृतघ्न, कपूत का सपूत, क्रिया का प्रतिक्रिया, कृत्रिम का प्राकृतिक, गुरुता का लघुता, गुरु का लघु, गृहस्थ का संन्यासी, गद्य का पद्य, गुप्त का प्रकट, गणतंत्र का राजतंत्र, गरल का सुधा, घृणा का प्रेम, जय का पराजय, जन्म का मरण, ज्येष्ठ का कनिष्ठ, जल का थल, जटिल का सरल, जड़ का होता है चेतन, ओके, जागृत का सुषुप्त, ये देख लीजिए सुषुप्त कैसे लिखा जाता है, सुषुप्त, सुषुप्त ऐसे लिखा जाता है, ओके, दुर्लभ का सुलभ, दुर्बल का सबल, दीर्घ का ह्रस्व, तो स्वर होते हैं ना, बड़े स्वर को दीर्घ स्वर बोलते हैं और हस ह्रस्व स्वर बोलते हैं, ह्रस्व, दीर्घ का ह्रस्व। आइए और देख लेते हैं, कुछ और बचे हुए हैं जो, हाँ, दयालु का निर्दयी या निर्दय, दयालु का निर्दय, निर्धन का धनी, नैसर्गिक का कृत्रिम, निरक्षर का साक्षर, निराकार का साकार, निर्मल का मलिन, निर्मल यानी साफ स्वच्छ, निर्मलिन यानी गंदा, ओके। इसके बाद नूतन का पुरातन, पुरातः काल का सायंकाल, प्राकृत का कृत्रिम, प्रश्न का उत्तर, बंधन का मुक्ति, बाढ़ का vilom shabd सूखा, मौखिक का लिखित, मित्र का शत्रु, मूक का उल्टा वाचाल, मूल का निर्मूल, मृत का उल्टा जीवित, मृदुल का उल्टा कठोर, ओके। इसके बाद है यश का अपयश, रक्षक का भक्षक, लौकिक का अलौकिक, लाभ का हानि, लचीला यानी फ्लेक्सिबल, कठोर यानी हार्ड, वक्र यानी कर्वी, रिजु यानी स्ट्रेट सीधा, व्यष्टि समष्टि, वर वधु, वीर कायर, वृष्टि अनावृष्टि या अतिवृष्टि भी बोलते हैं इसको, शीत का उष्ण, शीत यानी ठंडा, उष्ण यानी गर्म, शकुन अपशकुन, श्वेत श्याम, स्मरण विस्मरण, सरल कठिन, सुलभ दुर्लभ, संयोग वियोग, सत्कार दुत्कार, ओके, सत्कार का vilom shabd क्या होता है? दुत्कार, ओके, सत्कार करना या दुत्कार करना। आग फिर है स्वतंत्र परतंत्र, सक्रिय निष्क्रिय, संधि का उल्टा क्या होता है? कल बताया था विग्रह, संधि का होता है विग्रह, सुगंध का दुर्गंध, सजीव का निर्जीव, स्पर्धा का सहयोग, स्मरण का विस्मरण, स्वर्ग का नरक, स्वाधीन का पराधीन, स्वामी का उल्टा दास, स्वार्थी का उल्टा परार्थी, स्वीकृत का उल्टा अस्वीकृत, ये देखिए अस्वीकृति नहीं है अस्वीकृत ही है, तो उसका जवाब मिल गया, स्वीकृत का अस्वीकृत है। हर्ष का विषाद, हानि का लाभ, हल्का का उल्टा भारी, हार का जीत, हित का अनहित या अहित, और होनी का अनहोनी।
अनहोनी।
तो ये हमारे सारे के सारे जो आज के vilom shabd थे ये हो गए हैं। तो मित्रों ज़रूर बताइए कैसा लगा है, यदि आपको अच्छा लगा है तो लाइक करिए और क्लास में लगातार आते रहिए। जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।